जै महाकाल दोस्तों, पहले वीडियो में हमने जाना कि हम उजयन किस तरह पहुचेंगे, उजयन में दर्शन किस तरह करेंगे और उजयन घूमने में हमारा कुल खर्चा कितना होने वाला है तो आईए, अब इस वीडियो में हम जानते हैं, कि उज्यान में local tourist places क्या-क्या है घूमने के लिए महाकालवागा का दर्शन के निवाद अब बारी आते हैं कि हम उज्यान में tourist places में कहा का विजिट कर सकते हैं local area में local site में तो अगर आप विजिट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको auto या इरिक्सा बुक करना पड़ता है जिसका जो चार्ज होता है जो जो रिजर्व करना पड़ता है हमें तो उसका 500 पी चार्ज वह रिजर्व में लेते हैं जिसमें वह 5 तो 6 जो भी आपके member होते हैं उन्हें और अगर आप लोग 2-3 passenger है या पर एक passenger जो भी है और आप चाहते हैं पर passenger जाना तो यहां पर passenger कोई ऐसा रूल नहीं है कि आप पर passenger पे ले जाए तो कि यहां पे हर खर किसी इन अपना रूल बना रखाए कि रिजर्व में ही जाएंगे तो आप steering करके जा सकते हैं जैसे इसमें और चार से पांच गंते ले अच्छे सो भूमाने का और आपको उसी जयगा पर वो फिर ड्रॉप कर दे तो इस तरह आप यहां पर बुग करके घूम सकते हैं अपना अपना व्जयन को लोगल टूरीस प्लेसे दैने वाला तो चलिए हम भी अपनी जात्रार श्टार मंदिर से था गड़कालिका मंदिर वैसे तो गड़कालिका का मंदिर सक्तिपीड में सामिल नहीं है किन्तु उज्यान छेत्र में माँ अर्शिद्धी सक्तिपीड होने के कारण इस छेत्र का माध्व अपने आप में बढ़ जाता है पुरानों में उलेक मिलता है कि उज्यान में सिप्रा नदी के तट के पास इस थित भैरव परवत मभार मा भगवती सती के ओष्ट घिरे थे इसी वज़े से गड़कालिका मंदिर के अपने आप में में जलता बढ़ जाती है गड़कालिका मंदिर के बाद हम चलते हैं ब्रत हरी गुफा के लिए जोकि गड़कालिका मंदिर चे एक किलो मीटर ही दूर में था ब्रत हरी गुफा में जाने के लिए हमें करीब 30 से 40 सीड़ी नीचे उतर कर जाना परता है कहा जाता है उजयन में ऐसा ही एक इस्थान है जहां राजा ब्रत हरी की गुफा है यह गुफा नाच संप्रदाई के सादू का साधना इस्थल है गुफा के अंदर जाने का रास्ता काफी छोटा है जिसके कारण वहां सांस लेने में कठिनाई होती है गुफा में ब्रत हरी की प्रतीमा के सामने एक धुनी भी है जिसकी राख हमेशा गर्म ही रहती है ब्रत हरी गुफा में दर्चन करने कवाद हम मोसमों को अपना मज़ा लेते हुए हम चलते हैं भगवान काल भैरब मंदिर की और काल भैरब मंदिर ब्रत हरी गुफा से करीब दो किलोमेटर की दूरी पर था भगवान काल भैरब का मंदिर स्चीपरा नदी के किनारे भैरवगर्ड छेटर में इस्तित है कहा जाता है इस मंदिर की सबसे बड़ी विशेषता है कि यह भगवान काल भैरब को क्रतीमा को सराव का भोग लगाया जाता है और आश्चरे की बात यह है कि देखते ही देखते वह पाथ जिसमें मदीरा का भोग लगाया जाता है वह खाली हो जाता है और यह सरा कहा जाता है यह रहस्ट्र आज भी बना हुआ है कहा जाता है कि उज्यान में बाबा महाकाल के दर्शन कनेगवाद भगवान काल भैरफ का दर्शन करना जरूरी होता है और इसलिए इस मंदिर की अपने आप में महत्वता बढ़ जाती है और यहाँ पे बहुत ही जारब भगवान काल भैरफ का दर्शन करनेगवाद हम चलते हैं सिद्वट मंदिर के लिए जो की काल भैरफ से करीब एक से डेड़ किलोमीटर दूरी में था सिद्वट मंदिर पहुचने गवाद आप कुछ इस तरह से बंदर भी आपको देखने को मिलेंगे जिने आप अपने हातों से कुछ भी परसाद या कुछ भी इने भोजन करवा सकते हैं साथे साथ हमें इन रास्तों से गुजरना होता है और इसी रास्त में आपको कई सारे बंदर भी देखने को मिलते हैं भगवान महाकाल की नगरी उज्जयन में केवल अकाल मुरित्यु के भाई से ही मुक्ति नहीं मिलती है बलकि यहाँ पर मौक्ष की प्राप्ती भी होती है टिप्रतत के किनारे इस दिश्जिद्वट मंदिर का प्राचीन समय से ही काफी मानेता है इसकंद पुरान के मुताविश इस वट भ्रिक्ष को माता पार्वती ने लगाया था यहाँ पर दूद अर्पित करने और फूझा करने से पित्लों की सांती के साथ साथ मौक्ष की प्राप्ती भी होती है देश भर में चार वट प्रिक्ष की काफी मानेता है इसमें उजयान का स्टीद्वट भी सामिल है सीदवर्ट के अलावा गया में बोधवर्ट, वरिंदावन में वंशीवर्ट और इलावाद में अक्षदवर्ट की काफी माननेता है सीदवर्ट मंदिर में दर्थन करने को यह हम निगल जाते हैं मंगलनात मंदिर के लिए मंगलनात मंदिर कहा जाता है कि ये मंदिर सद्यों पुराना है सिंधिया राज घराने ने इसका पुने निर्वान करवाया था यहां की गई मंगल की पूजा का विशेश महत्व है भकतो द्वारा यहां मंगलनात को सिवरूप में ही पूजा जाता है मंगलवार के दिन यहां सरधालू दूर दूर से चले आते रहते हैं और यहां होने वाली भातपुजा को भी काफी महत्वपून माना जाता है माननेता है कि इस मंदिर में भातपुजा करवाने से कुंडली के मंगल की सांती होती है और मांगलिक दोस्ते ग्रस्त व्यक्तियों के सारे काम निर्विग्र पूरे होते हैं मंगलनाथ मंदिर में अब दर्शन का नेगवाद हम चलते हैं संदीपनी आश्टम की योर संदीपनी आश्टम वे जगह है जहां भगवान स्री कृष्ण ने अपने बड़े भाई बलराम और अपने दोस्त चुदामा के साथ मिलकर पढ़ाई की थी कहा जाता है उज्ञैन में मौजूद संदीपनी आश्टम को लेकर मानेता है कि भगवान स्री कृष्ण ने अपने भाई बलराम और दोस्त चुदामा के साथ मिलकर अपने बाले काल में यहां पढ़े थे भगवान स्री कृष्ण ने अपने गुरू संदीपनी से उज्ञैन में ही ज्ञान प्राप्त किया था और माननता है कि उन्होंने यहीं पर 64 दिन में 64 विद्याए 16 कलाओं का ज्ञान हासिल किया था उज्ञैन में महकाल कोरिडोर के बगल में इस्तित भारत माता मंदिर है जहां पर आप अच्छे से जाकर वहां भी घुम सकते हैं वहां पर आपको देखने को मिलेगा हमारे भारत का नक्षा जहां पर आप देख सकते हैं हमारे देश में कुल बारा जोतिरलिंग कहां कहां पर इस्तितर वह भी आपको वहां पर देखने को अच्छे से मिलेगा और साथि साथ आप मंदिर के अंधर कुछ इस तरह जाकर भारत माता का दर्थार कर सकते हैं कहा जाता है यहां पर भी भगवाण सीर्व राजमान होते हैं वहाँ पर माता पार्वती अबस्या उनके साथ होती है और इसी तरह उज्यान मेवी महाकाली सह मंदिर से आधी किलोमीटर दूर में माता हर्चिद्धी मंदिर है देश बर में हर्चिद्धी देवी के कई प्रसीद मंदिर है लेकिन वारानोसी और उज्यान इस्तित हर्चिद्धी मंदिर सबसे प्राचीन है कहते हैं फसिद्धी माता मंदिर वहां इस सित है जहां माता सती के हाथ की कोहनी आकर गिर गई थी और इसलिए इस मंदिर को सक्तिपीट कहा जाता है और इस तरह आप उजयन में सभी मंदिरों में दर्शन कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइफ करें, कमेंट करें और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जैसी महाकाल